बिट बॉस की घर के अंदर कौन बना है पहला कैप्टर आखिरकार किसको मिली है कैप्टेंसी और किसको दी गई है यह सबसे बड़ी जिम्मेदारी मैं हीना कुमावत आपको फिल्म इंडो पर बताऊंगी तो बहुत सारी एक्स्क्लूजिव खबरे जो हैं आप जाते ही हैं ह और दम इन तीनों में जो है पूरा घर डिवाइडेड है ऐसे में यह बहुत ही ज़रूरी है कि जो घर के अंदर कॉंटेस्टेंसी का सेलेक्शन हुआ है वह इसी हिसाफ से हुआ है तो यहां पर जो पहली खबर आ रही है वह यही है कि यहां अब कैप्टेंसी के जिम्मेदारी हाला कि फॉर्मल कैप्टें जो है कोई नहीं बन पाया क्योंकि अभी घर के अंदर काम पूरा नहीं हुआ गार्डन एरिया का काम फिलहाल चल रहा है तो टास्क अभी एक दो दिन में शुरू होंगे तो अब मैं आपको बता दू कि यह लोग सामने आ रहा है वो है सनी आर्या का यानि की तेहलका का तीसरा नाम जो सामने आ रहा है वो है जो दिमाग वाले रूम में रखा गया है वो है जिगना वोरा का जिगना वोरा दिमाग वाले रूम में है जो वकील है जो आर्या आर्यान खान का केस लड़ रही थी मैं हाला कि स मुझे नहीं पता कि यह person कौन है लेकिन वहां पर सब इसको है अद्रा वदी क्या कर बूला रहे हैं उसको दिमाग के रूम में रखा गया है और six person को लेकर जो है फिल्हाल clarity नहीं है लेकिन जो छे लोगों को दिमाग वाले रूम में रखा गया है और इन लोगों में से दो लोगों को कहा गया है कि आप duties जो है वो divide करें और बताए कि कौन क्या क्या काम करेगा तो वो दो लोग जिनकों कि ये काम दिया गया है यानि कि दिमाग वालों के साथ consult करके हाला कि मैं आपको पहले ही clear कर दू कि show का पहला episode है बहुत सारी unedited चीज़े थी edit हो जाती है तो हो सकता है कि इन में से आपको जब आप episode देखे तो 60-70% information सही लगे 30% edit में बहुत सारी चीज़े edit हो जाती है या आप जानते ही है पर जो set पर हुआ है उसके खबर के हिसाब से जो मैं आपको बता रही हूँ वो यही है कि दो लोगों को बुलाकर यानि कि UK07 और Sunny Alia को बुलाकर कहा गया है कि आप घर के अंदर जो है duties divide करें तो यह खबरे फिलार आ रही है इसके अलावा भी बहुत बड़ी-बड़ी exclusive जो है वो मेरे पास है जो मैं आप तक लेकर आओंगी तो आप लोग बने रही है फिल्मेंडों के साथ हमारा इंस्टा, ट्विटर, फेस्बूक यह भी फॉलो कीजिए क्योंकि कुछ खबरे मैं यूट्यूब पर डालूगी तो कुछ खबरे जो है मैं बागी अपने सोचल मीडिया पेजिस पर भी डालूगी तो हो सके तो आप महां पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं